जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 5 अगस्त और 6 अगस्त के कुम्भ राशिफल के बारे में। कुंभ राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की क्या स्थितियां होंगी, क्या शुभ योग बनेंगे और उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर किस तरह से होगा, शिक्षा पर, स्वास्थ्य पर, कार्यक्षेत्र, नौकरी, दुकान, हर चीज़ के बारे में जानेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, पास में जो घंटी का बटन है उसको दबा दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए जान लेते हैं इन दो दिनों में क्या तिथि होगी, क्या नक्षत्र होगा, क्या योग बनेगा। 5 अगस्त की बात करते हैं। यह कृष्ण पक्ष की द्वितीय तिथि है। इस दिन शतभिषा नक्षत्र रहेगा और शोभन नाम का योग बनेगा। ये बुधवार का दिन है। सूर्य कर्क राशि अश्लेषा नक्षत्र में है और चंद्रमा इस दिन आप ही की राशि यानी कि कुंभ राशि में रहेंगे। इस दिन का अगर अभिजीत मुहूर्त की बात करें तो, शुभ मुहूर्त की बात करें तो देखिए कोई शुभ मुहूर्त इस दिन नहीं बन रहा है। और 6 अगस्त कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि, पूर्व भाद्रपद नक्षत्र होगा, अतिगण नाम का योग बनेगा। ये गुरुवार का दिन है। सूर्य कर्क राशि में है और चंद्रमा पूरा दिन कुंभ राशि में ही रहेंगे रात्रि तक 9:30 बजे तक। इस दिन के शुभ मुहूर्त की बात करें तो ये सुबह बारह बजकर उनतालीस मिनट से दोपहर एक बजकर सैंतीस मिनट तक इसका शुभ मुहूर्त रहने वाला है। तो ये थी ग्रह नक्षत्रों की स्थिति और इन्हीं के आधार पर इन दो दिनों में दिनचर्या परिवर्तित होगी आपकी। तो देखिए, चंद्रमा जो है वो दोनों ही दिन आपकी लगन में विराजमान है, यानी कि आपके प्रथम भाव में विराजमान है। लगन में चंद्रमा के विराजमान होने से आपके लिए इस समय जो ये जो आपके स्थिति होगी ये अच्छी स्थिति रहने वाली है। कुछ मामलों में आपके लिए अच्छी होगी, कुछ मामलों में आपको थोड़ा सावधानी रखनी होगी। आपके व्यक्तित्व के लिए अच्छा है। इस दौरान आपके व्यक्तित्व में निखार आएगा और आपके स्वास्थ्य जीवन में कुछ सकारात्मक परिवर्तन दिखाई देंगे। यानी अगर कोई स्वास्थ्य संबंधी परेशानी चल रही थी, अभी कुछ दिनों से तनाव था, सिर दर्द था या ऐसी कोई परेशानी थी, तो उसमें आपको परिवर्तन आता हुआ दिखाई देगा। आप अपने विचारों से दूसरों को अवगत करा पाएंगे, आपके सुझाव अच्छे होंगे और आपके सुझावों से दूसरे व्यक्ति, सामने वाला व्यक्ति बेहद प्रभावित होगा। आपका निजी जीवन भी इस समय अच्छा रहेगा। प्रेम का आगमन का योग बना हुआ है। प्रेम संबंध कोई नया शुरू हो सकता है। जीवन में कुछ प्रेम का आगमन का योग बड़ा अच्छा बना हुआ है। इससे आपको खुशी होगी, प्रसन्नता का संचार होगा। देखिए, अगर आप विवाह योग्य हैं तो ये जो समय है ये बहुत अधिक उत्तम रहने वाला है आपके लिए विवाह के लिए, क्योंकि विवाह के प्रस्ताव इस समय आपको मिल सकते हैं। विवाह के प्रस्ताव आपके लिए इस समय आ, कहीं ना कहीं से आपकी डेट फाइनल हो सकती है विवाह की। प्रेम संबंध को विवाह संबंध परिवर्तित करना चाहते हैं तो उसके लिए भी ये समय बहुत उपयुक्त है। और अगर आपके करियर की हम बात करें तो आज आप अपने कार्यक्षेत्र पर यानी आपके कार्यस्थल पर अपने काम से संबंधित अगर कोई परेशानी थी तो उससे किसी को सुलझाने के लिए आप जा सकते हैं। किसी सलाहकार से सलाह ले सकते हैं या फिर कोई आपका जो उच्च अधिकारी है उससे आप कुछ सलाह ले सकते हैं और ये सलाह आपके काम आ सकती है। इसलिए अच्छा होगा कि आप ज़रूर अपनी परेशानी को दूसरों के साम समक्ष रखें और उस परेशानी का हल निकालें। अगर आपके लिए कोई मदद के लिए नहीं मिल रहा है तो इंतज़ार करें और जब तक कोई अच्छी सलाह देने वाला व्यक्ति ना मिले तब तक अपने काम को आप ऐसे ही रखें ताकि आप अपने काम में नुकसान ना करें। तो इस समय थोड़ा सा इस व्यापार संबंधी मामलों में आपको थोड़ी सावधानी रखनी होगी। जहाँ तक आर्थिक मामले की बात है तो देखिए, निवेश संबंधी किसी मामले में आप उलझ सकते हैं। कोई आपको ऐसे निवेश की बातें बता सकता है कि जहाँ आपको समझ ही ना आए, आप दुविधा में पड़ जाएं कि आप किस तरह से इसमें निवेश करें या ना करें। तो ऐसे में किसी बड़े बुजुर्ग की या किसी जो आपकी नज़र में कोई ऐसा व्यक्ति है कि वो आपको एकदम सही नॉलेज दे सकता है तो उससे आप बात करें, उसके बाद ही कहीं निवेश करने के बारे में आप सोचें। पहले उसे सुनें गौर से, उसके बाद अमल करें ताकि आप किसी भी तरह की परेशानी से बच सकें। क्योंकि अगर आप कैसी परेशानी में फंस जाते हैं तो फिर बाद में पछतावा करने से कुछ नहीं होता है। इसीलिए सचेत रहने की आवश्यकता होगी। कुछ गलतफहमियों के शिकार हो सकते हैं, इसलिए किसी भी तरह की बातों पर, सुनी सुनाई बातों पर बिल्कुल भी ध्यान ना दें जब तक आपको खुद उस पर विश्वास ना हो। इसलिए सुनी सुनाई बातों पर बिल्कुल भी ध्यान देने की आवश्यकता आपको नहीं है। परिजनों के साथ अच्छा समय रहेगा। परिजनों के साथ संबंधों में आपके सुधार होता हुआ दिखाई देगा। व्यवहार आपका अच्छा रहेगा। और अगर हम विद्यार्थियों की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए समय अनुकूल है। आपका प्रभावशाली व्यक्तित्व है इन दोनों ही दिनों में, और ये जो प्रभावशाली व्यक्तित्व है इससे आपका शिक्षा के क्षेत्र में सामान्य दिन बीतेगा। यानी आप ना बहुत अधिक अपनी पढ़ाई पर फोकस कर पाएंगे और ना ही ऐसा है कि आप पढ़ाई नहीं कर पाएंगे। तो इस समय को हम आपके लिए सामान्य कह सकते हैं। तो ये समय आपके लिए सामान्य रहेगा। मौसमी बीमारियों से आपको थोड़ी सी सावधानियां ज़रूर रखनी होंगी। कुछ मौसमी बीमारियां इस समय आपको हो सकती हैं। पुरानी बीमारियों से ज़रूर निजात मिलती हुई दिखाई देगी, लेकिन सर्दी, जुकाम इस तरह की परेशानी ज़रूर देखने को मिल सकती है। इसलिए इस समय पर आपको अपनी व्यायाम, योगा अभ्यास जो आप करते हैं उनको आप कंटिन्यू करते रहें। कुंभ राशि के कुछ लोगों के लिए आज बिजनेस के मामले में आत्मनिर्भरता रहेगी। कुछ नए लोगों से कांटेक्ट भी हो सकता है जिससे आप कामकाज को बढ़ा पाएंगे।
और नए लोगों से कुछ संबंध भी बन सकते हैं। देखिए, जो बेरोजगार लोग हैं, नौकरी की तलाश कर रहे हैं, उनके लिए बहुत अच्छा समय है। उनको रोजगार प्राप्ति के अवसर इस समय मिलेंगे। और आर्थिक स्थिति में अगर परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आपकी स्थिति में बहुत ही जल्दी अच्छे सुधार होने लगेंगे, क्योंकि समय अनुकूल है और आपके लिए ये उतार चढ़ाव की स्थितियाँ हमेशा फ्लक्चुएट करती रहती हैं, इसलिए घबराएं नहीं बिल्कुल भी। आपकी जो स्थितियाँ हैं उनमें निश्चित रूप से और अच्छा सुधार होता हुआ दिखाई देगा। आप जो काम आपने सोच रखे हैं उन सभी कामों को आप समय से पूरा कर पाएंगे। कुछ पुरानी निवेश संबंधी कुछ समस्याएं थी तो उनका समाधान भी मिलेगा, या पैसों से जुड़ी कुछ समस्याएं थी तो उनका समाधान मिलेगा। इस समय घरेलू खर्चे आपके हो सकते हैं, पारिवारिक तौर पर खर्चे कुछ होते दिखाई देंगे, लेकिन आप अपने किसी भी कार्य को लेकर, अपने परिवार से जुड़ा, अपने कार्यक्षेत्र से जुड़ा हर कार्य को लेकर अच्छे निर्णय आप ले पाएंगे। आपके निर्णय लेने की क्षमता में बढ़ोतरी होगी। जीवन के हर क्षेत्र में सफलता इन दिनों में आपको देखने को मिल सकती है। अगर किसी तरह की थकान आपको महसूस होती है तो आप, या आलस अपने काम को लेकर आपको इन दिनों में आ सक आता है, तो आपको सबसे पहले खुद को आलस रहित करना है। इसके लिए आप कुछ ऐसी बुक्स पढ़ सकते हैं या ऐसा अपना रुचि का काम कर सकते हैं जिसमें आपको इंटरेस्ट हो और उससे आप अपने आलस को दूर भगा पाएँ। क्योंकि कई बार आलस में आकर हम अपने उन कामों को भी छोड़ देते हैं जिनमें हमें आगे बढ़ने के मौके मिलते हैं। इसलिए आलस में आकर अपने कामों को ना छोड़कर आप अपने आलस को भगाने का प्रयास ज़रूर करें, जिससे आप अपने काम पर ध्यान दे सकें। दुकानदारी करने वाले लोगों के लिए आज का दिन अच्छा है। ये समय आपके लिए अनुकूल बना रहेगा। आपके लिए जो मुनाफा है वो निश्चित रूप से जो डेली इनकम वाले लोग हैं उनके लिए समय अनुकूल है। विद्या के क्षेत्र से जुड़े हुए लोगों के लिए भी ये समय अनुकूल बना हुआ है। और संतान इस समय कोई अच्छे मार्क्स किसी चीज़ में लेकर आ सकती है जिससे आपको काफ़ी खुशी महसूस होगी। ये बुधवार और गुरुवार के दिन है दो। गुरुवार के दिन आप पीले किसी खाने की चीज़ का आप दान करें, पीले चावल दान कर सकते हैं, तो ये आपके लिए बहुत ही उत्तम समय रहेगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।